तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली ये जो urduforbeginners का सीरीज़ है, आज के इस वीडियो में कम्प्लीटली कंप्लीट हो जाने वाला है, यानी कि आज के इस वीडियो में urduforbeginners का सफ़र जो है समाप्त। वैसे अगर देखा जाए तो इसका पहले वाला जो पार्ट है, यानी कि पार्ट फोर्टी, चालीस पार्ट ही मतलब इस urduforbeginners का लास्ट पार्ट है। पार्ट वन से लेकर पार्ट चालीस तक मैं आप लोग को कंप्लीट उर्दू सिखा चुकी हूँ। हालांकि पार्ट चालीस में बोली नहीं हूँ कि पार्ट चालीस ही लास्ट पार्ट है, क्योंकि कहीं ना कहीं एक कमी रह गई थी कहानी की, क्योंकि पार्ट वन से लेकर पार्ट फोर्टी यानी कि चालीस तक हम लोग सब कुछ सीख चुके हैं। अक्षर में पढ़ मतलब उर्दू के हर्फ जो होते हैं, अक्षर अक्षर लिखना बताई थी, पढ़ना बताई थी, फिर दो तीन चार पाँच अक्षर से मिलकर बने सभी मात्रा वाले शब्दों को लिखना बताई, फिर शब्दों से बने वाक्यों को हम लोग पढ़ना सीखें, लिखना सीखें, और वाक्य में भी अलग अलग टाइप के वाक्य को लिखना सीखें, और wakya se bane kahani को लिखना बाकी रह गया था, इसी चीज़ की कमी रह गई थी। तो पार्ट चालीस तक तो समझिए कि आप लोग कंप्लीट सीख चुके हैं उर्दू लिखना और पढ़ना, बस wakya se bane kahani को लिखना नहीं बताई थी मैं आप लोगों को, और इसीलिए ये नेक्स्ट समझिए कि वीडियो बनाना पड़ा। तो आखिर में इस वीडियो में आप यूँ कह सकते हैं कि कम्प्लीटली जो है ना urduforbeginners का सीरीज़ जो है ना वो समाप्त हो जाने वाला है एकदम पूर्ण रूप से। आज के इस वीडियो में urduforbeginners का सफ़र समाप्त, ठीक है। ये लास्ट वीडियो है urduforbeginners का, ठीक है। और वैसे देखा जाए तो पार्ट फोर्टी, चालीसवां पार्ट ही लास्ट पार्ट है, वहाँ तक कंप्लीट मैं उर्दू पढ़ना लिखना सिखा दी हूँ, ठीक है। तो ये जो पार्ट है इसमें हम लोग कहानी, ये कहानी के बेस्ड पर है, wakya se bani kahani को सीखने वाले हैं, किस तरह उर्दू में लिखा जाता है और पढ़ा जाता है कहानी को। और पार्ट फोर्टी तक, अगर पार्ट वन से लेकर पार्ट चालीस तक urduforbeginners का आप लोग देख लिए हैं सीरीज़, देन आप ये क्या कोई भी कहानी लिख सकते हैं, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग ये जो कहानी को उर्दू में लिखना और पढ़ना सीखने वाले हैं, समझिए कि इस कहानी से, इस कहानी को पढ़कर आप लोगों को रियल की कहानी की फीलिंग आएगी, मतलब ऐसा लगेगा कि ये सच्ची कहानी है, ठीक है। और इस कहानी से आप लोगों को एक तरह से मोटिवेशन भी मिलेगा urduforbeginners के सीरीज़ को दूसरों तक शेयर करने का, ठीक है। तो फाइनली आज का ये जो वीडियो है लास्ट वीडियो है और बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। अंत तक बिना स्किप किए देखिएगा और हर एक पॉइंट को ध्यान से समझिएगा। ये जो कहानी लिखी हूँ मैं हिंदी में लिखी हूँ, इधर ये ये सेक्शन में जो मैं लिखी हूँ कहानी ये हिंदी में है, ठीक है। और इसी को हम लोग उर्दू में ये वाले सेक्शन में लिखेंगे, इधर मैं उर्दू में लिखूँगी। और मैं आप लोगों को विश्वास दिलाती हूँ कि अगर आप लोग पार्ट वन से लेकर पार्ट चालीस तक urduforbeginners का सीरीज़ देख लिए हैं और हर एक पॉइंट को ध्यान से समझे हैं ना, तो समझिए कि इस कहानी को जो कि मैं हिंदी में यहाँ पर लिखी हूँ, आप खुद अपने ही मतलब स्वयं ही आप अपने आप से ही इसको उर्दू में लिख सकते हैं, ठीक है। हर एक एक पॉइंट, वैसे तो मैं इस हिंदी में लिखी कहानी को उर्दू में लिख कर बताऊँगी, लेकिन आप लोग खुद से लिख सकते हैं।
ठीक है। अगर आप पार्ट वन से लेकर पार्ट चालीस तक देख लिए हैं तो, और हर एक पॉइंट को समझ लिए हैं तो ठीक है। इसीलिए मैं बोल रही हूँ कि जो लोग उर्दू पढ़ना और लिखना नहीं जानते हैं ना, अगर urduforbeginners का पार्ट वन से लेकर पार्ट चालीस तक देख लेते हैं तो उनको उर्दू लिखना, पढ़ना और यहाँ तक कि दूसरों को पढ़ाना भी आ जाएगा, ठीक है। और इसी बेस पर आप यूँ कह सकते हैं कि कहानी है। चलिए इस कहानी को पढ़ती हूँ और इसको मैं उर्दू में लिखती हूँ और I hope आप लोग को हर एक एक पॉइंट समझ में आएगा, क्योंकि आप लोग पार्ट वन से लेकर पार्ट चालीस तक देख चुके हैं और कंप्लीट उर्दू सीख चुके हैं। तो इसमें एक परसेंट भी आप लोग को डाउट नहीं होना चाहिए। मैं लिखूँगी तो आप लोग को कन्फ्यूज़न नहीं होना चाहिए कि ये चीज़ किस तरह लिखा गया, क्योंकि हर एक चीज़ लिखना पढ़ना बता चुकी हूँ। So now without any delay let's go to start. देखिए कहानी कुछ इस तरह से है कि समीरा नाम की एक लड़की थी। समीरा नाम की एक लड़की थी। भाई लड़की का क्या नाम था? समीरा। चलिए इसी को हम लोग लिखते हैं। सबसे पहले पहले लिखिए आप लोग समीरा। आप लोग को मैं ये भी बता चुकी हूँ कि हिंदी को हम लोग बाएं से दाएं की तरफ लिखते हैं, लेकिन उर्दू को दाएं से बाएं की तरफ लिखते हैं। तो यहाँ पर हिंदी में लिखा गया है कि समीरा नाम की एक लड़की थी, इसको हम लोग उर्दू में लिखना है। तो सबसे पहले आप लोग लिखिए समीरा। समीरा को उर्दू में लिखिए तो यहाँ पर ये हो गया सीन से सौ, मीम में ये जुड़कर मी, और ये हो गया रे, और रे में अलिफ जुड़कर रा, ठीक है, समीरा। अब ये मैंने बताऊंगी कि किस तरह ये समीरा लिखा गया, क्योंकि पार्ट वन से लेकर अगर पार्ट चालीस तक देखें तो आप लोग को हर एक चीज़ पता होगा, ठीक है। तो ये हो गया समीरा। मैं अब लिखते चली जाऊंगी, बताऊंगी कि नहीं कि ये किस तरह लिखा गया, क्योंकि आप लोग हर एक चीज़ जानते हैं। अगर नहीं जानते हैं, डायरेक्ट ये पार्ट फोर्टी मतलब ये last_part देख रहे हैं, तो आप लोग आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि पार्ट वन से लेकर पार्ट चालीस तक देख लें, कंप्लीट उर्दू सीख लें और तब ये कहानी पर आए, ठीक है। और कोई भी मतलब पार्ट वन से लेकर पार्ट चालीस तक देख लेते हैं ना और कंप्लीट सीख लेते हैं, समझ जाते हैं, तो आप कोई भी कहानी, कोई भी निबंध आसानी से उर्दू में लिख सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं, ठीक है। तो देखिए ये हो गया समीरा। उसके बाद से क्या है, नाम। तो नाम लिखिए, ये देखिए नून में अलिफ जुड़कर ना और मीम से म, नाम। आप लोग ज़रा जूम कर लीजिएगा, धुंधला और छोटा दिखाई दे रहा होगा ना, तो जब मैं लिख रही हूँ तो आप लोग जूम कर लीजिएगा और क्वालिटी भी बढ़ा लीजिएगा। और अगर आप लोगों को लग रहा है कि मैं स्पीड बोल रही हूँ तो आप लोग स्लो भी कर सकते हैं, और अगर आप लोगों को लग रहा है कि मैं बहुत ज़्यादा स्लो बोल रही हूँ तो आप स्पीड बढ़ा भी सकते हैं। यूट्यूब ने बहुत सारा फीचर्स दिया है, आप लोग फ़ायदा उठाइए। तो समीरा नाम की, की लिखना भी आसान है, बहुत बार मैं आप लोगों को बताई हूँ। ये हो गया की, समीरा नाम की एक, देखिए अलिफ के नीचे ज़ेर और ये जुड़कर ये ए और काफ से क, ये हो गया एक। समीरा नाम की एक लड़की, लाम से ला और ड़े से ड़ा, लड़, और ये हो गया की, लड़की, ठीक है, थी। तो इस तरह से थी लिखा जाता है, बताई भी हूँ मैं आप लोगों को। तो समीरा नाम की एक लड़की थी, ठीक है, जो दसवीं क्लास की तैयारी कर रही थी। जी हाँ, समीरा नाम की एक लड़की थी जो दसवीं क्लास की तैयारी कर रही थी। हो सकता है कि आप लोग भी दसवीं क्लास की तैयारी कर, मैट्रिक की तैयारी कर रहे हो या फिर ट्वेल्थ क्लास की, इंटर की तैयारी कर रहे हो या फिर ग्रेजुएशन की तैयारी कर रहे हो, जिस भी एग्ज़ाम की आप लोग भी कोई ना कोई एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो या फिर नहीं भी कर रहे हो, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए आगे की कहानी क्या है। समीरा नाम की एक लड़की थी जो दसवीं क्लास की तैयारी कर रही थी। सबसे पहले हम लोग यहाँ तक लिख लेते हैं। जो लिखिए, जो जिम के ऊपर पेश और वाव जुड़कर जो, दसवीं, ये हो गया दाल से द और सीन से सौ और वाव, वाव के नीचे ज़ेर और छोटी ए जुड़कर वी और नून गुन्ना से ऊपर बिंदु वाला ना, तो ये हो गया दसवीं। जो दसवीं क्लास लिखना आसान है, ये हो गया काफ से का, लाम अलिफ जुड़कर ला और ये हो गया सीन से स, दसवीं क्लास। समीरा नाम की एक लड़की थी जो दसवीं क्लास की तैयारी कर रही थी। तो की लिखिए, यहाँ पर मैं लिख दे रही हूँ की तैयारी। देखिए तैयारी है ना, तो तैयारी मैं आप लोगों को बार बार बताई हूँ लिखना। ये हो गया तैयारी, ठीक है, तैयारी। कर, ये हो गया कर। उसके बाद से क्या है, रही। तो देखिए रे से रा और हे के नीचे ज़ेर और छोटी जुड़कर रही, रही हो गया। और थी, यहाँ पर हो गया थी, ठीक है, की तैयारी कर रही थी। अब देखिए यहाँ तक तो कहानी आ गया है कि समीरा नाम की एक लड़की थी जो दसवीं क्लास की तैयारी कर रही थी, ठीक है। आगे क्या है, लेकिन वह उर्दू पढ़ना लिखना नहीं जानती थी। टेंथ क्लास की तैयारी कर रही थी, मैट्रिक के बोर्ड एग्जाम की वो तैयारी कर रही थी, लेकिन वह उर्दू लिखना पढ़ना नहीं जानती थी। हो सकता है कि आप लोग भी मैट्रिक के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, बोर्ड एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो और आप लोगों को उर्दू लिखना पढ़ना नहीं आता हो। तो देखिए ज़रा कहानी को पर गौर करें आप लोग। वो जो लड़की थी समीरा, वो बोर्ड एग्ज़ाम की तैयारी कर रही थी, लेकिन वह उर्दू लिखना पढ़ना नहीं जानती थी। तो सबसे पहले हम लोग लिख लेते हैं, फिर हम, मैं कहानी को आगे बढ़ाऊंगी। लेकिन लिखिए, लाम के नीचे ज़ेर और ये जुड़कर ले और काफ से का और नून से ना, ये देखिए लेकिन, लेकिन वह, ये हो गया वह। उर्दू, अलिफ से अ होता है, उस, उसके ऊपर पेश जुड़कर उ और ए से रा और दाल के ऊपर पेश और वाव जुड़कर दू, उर्दू, ठीक है। पढ़ना, ये देखिए पे से प और ये हो गया ढ और ये हो गया ना, पढ़ना। और लिखना, लिखना भी आसान है, ये हो गया लिखना, ठीक है। वह उर्दू, वह उर्दू पढ़ना लिखना नहीं जानती थी, तो नहीं लिखिए यहाँ पर, नहीं भी लिखना मैं आप लोगों को बताई हूँ। ये हो गया नहीं जानती, जिम में अलिफ जुड़कर जा, नून से ना और ते के नीचे ज़ेर और छोटी जुड़कर ती, जानती, नहीं जानती और थी, थी यहाँ पर लिख दें।
तो उसके साथ दिक्कत क्या थी समीरा नाम की लड़की के साथ? वो बोर्ड एग्ज़ाम की तो तैयारी कर रही थी, लेकिन वह उर्दू पढ़ना लिखना नहीं जानती थी और वह बहुत परेशान थी कि बोर्ड एग्ज़ाम के, यानी कि वह जो समीरा नाम की लड़की थी वो बहुत परेशान थी कि बोर्ड के इम्तहान में उर्दू का क्या होगा, क्योंकि टेंथ क्लास का जो बोर्ड एग्ज़ाम होता है उर्दू सब्जेक्ट उसमें रहता है, ठीक है। अब वो बहुत ज़्यादा लड़की परेशान थी कि अब मेरे बोर्ड एग्ज़ाम में उर्दू सब्जेक्ट का क्या होगा, मैं तो उर्दू लिखना पढ़ना नहीं जानती हूँ, मैं उर्दू में क्या लिखूँगी, किस तरह से एग्ज़ाम दूँगी। हो सकता है आप लोगों को भी ये टेंशन हो, आप लोगों भी आप लोग भी बोर्ड एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं और उर्दू आप लोगों का सब्जेक्ट हो और आप लोगों को टेंशन हो रहा होगा कि मतलब बोर्ड एग्ज़ाम में उर्दू का क्या होगा, उर्दू तो मैं पढ़ना लिखना नहीं जानता हूँ या फिर नहीं जानती हूँ। बिल्कुल इसी तरह से कहानी आगे बढ़ रही है। तो देखिए इसको लिखते हैं हम लोग, कहाँ तक थे, नहीं जानती थी और वह बहुत परेशान थी, लिखते हैं हम लोग इसको उर्दू में। और ये हो गया अलिफ के ऊपर ज़बर और वाव जुड़कर और ऐसे रहा, और वह, वाव से वह और है से वह हो गया बहुत, बहुत, तो ये देखिए बहुत हो गया, बहुत बे से ब और हे के ऊपर पेश हुत और त, परेशान, ये देखिए परेशान भी मैं लिख दी, पे से प, रे के नीचे ज़ेर और ये जुड़कर रे और शीन में अलिफ जुड़कर शाह और ये हो गया नून से न, परेशान, ठीक है। थी, ये हो गया थी। की बोर्ड, तो की देखिए की इस तरह है ना, की इस तरह से लिखा जाता है काफ, और इसी में हे जोड़ दिया जाता है। की बोर्ड, बोर्ड लिखना आसान है, बे के ऊपर पेश और वाव जुड़कर बो और ए से रा और डाल से डा, ये हो गया बोर्ड। की बोर्ड के इम्तहान में उर्दू का क्या होगा, तो के काफ के नीचे ज़ेर और बड़ी जुड़कर के हो गया। इम्तहान में, तो इम्तहान लिखना मैं आप लोगों को बताई हूँ, अलिफ के नीचे ज़ेर मान लिए तो ई, मीम से माँ, ते से त, हे में अलिफ जुड़कर हा और नून से ना, ये हो गया इम्तहान। इम्तहान और में उर्दू का, तो ये हो गया में, ठीक है, उर्दू, ये हो गया उर्दू का, ये हो गया का, और क्या होगा, तो ये हो गया क्या और होगा, हे के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए हो और गाफ में अलिफ जोड़कर ये हो गया गा, उर्दू का क्या होगा। ठीक है, यहाँ तक आप लोग को कहानी समझ में आ गई होगी। आगे बढ़ते हैं, आगे कहानी किस तरह से है। तब तक उसकी सहेली उससे मिलने के लिए समीरा के घर जाती है, यानी कि समीरा बहुत ज़्यादा परेशान थी कि बोर्ड एग्ज़ाम में उर्दू सब्जेक्ट का क्या होगा, मैं उर्दू सब्जेक्ट में क्या लिखूंगी, मुझे उर्दू लिखना पढ़ना नहीं आता है, इस टेंशन में थी। तभी समीरा के घर उसकी सहेली उससे मिलने के लिए आई। तो ये आप लोगों को लिखना है। सबसे पहले उर्दू में लिख लेते हैं हम लोग, तब तक उसकी सहेली, तो तब तक सबसे पहले लिखें, ये हो गया ते से त और बे से ब, तब और तक, ये हो गया तक, तब तक उसकी, तो देखिए अलिफ और ये हो गया अलिफ के ऊपर पेश से उ हो गया और सीन उस हो गया और की, ये हो गया की, उसकी, उसकी। सहेली, सहेली भी लिखना आसान है। ये देखिए सीन से स हो गया, हे के नीचे ज़ेर और ये जुड़कर हे और उसी में लाम के नीचे ज़ेर और ये जुड़कर ली, ये हो गया हे। तो सहेली, सहेली, उसकी सहेली उससे मिलने के लिए, उससे, तो लिखिए अलिफ के ऊपर पेश मान लिए तो उ और सीन से स उस, और ये हो गया से, उससे मिलने, मीम के नीचे ज़ेर मान लिए तो मी और लाम से ला, नून के नीचे ज़ेर मानकर ये जोड़ दिए तो ने, तो मिलने, उससे मिलने, ठीक है, के लिए, काफ के नीचे ज़ेर मानकर बड़ी ये जोड़ दिए तो के, और लिए, लिए मैं आप लोगों को बार बार बताई हूँ लिखना, इस तरह से लिखा जाता है, आप लोग जानते भी होंगे, आप लोगों को याद भी हो गया। लिए, ये हो गया के लिए, के लिए समीरा, सीन से सा, मीम के नीचे ज़ेर मानकर ये जोड़ दिए मी और ए में अलिफ जुड़ कर रा, समीरा। के, ये हो गया के, और घर जाती है, तो घर, ये देखिए घर और जिम में अलिफ जुड़कर जा और ते के नीचे ज़ेर और ये जुड़कर ती, जाती, और लास्ट में क्या है, है, तो है लिख देते हैं यहाँ पर, ये हो गया है। तब तक उसकी सहेली यानी कि समीरा की सहेली किसके घर जाती है, समीरा के घर जाती है उससे मिलने के लिए। आगे क्या होता है, समीरा अपनी सहेली से सारी परेशानियां बताती है। भाई समीरा बहुत ज़्यादा टेंशन में थी ना कि मेरा बोर्ड एग्ज़ाम में उर्दू का क्या होगा, इसी टेंशन में वो बैठी थी, टेंशन में थी, तब तक उसकी सहेली उससे मिलने के लिए आ गई। तो समीरा क्या की, अपनी सहेली से सारी परेशानियां बता दी कि मेरा उर्दू पढ़ने लिखने नहीं आता है, मैं क्या करूं। तो इसको लिखते हैं पहले समीरा अपनी सहेली से, तो समीरा फिर से लिखिए, स ये हो गया मी और ये हो गया रा, समीरा। उसके बाद क्या है, अपनी सहेली से, तो ये हो गया अ, ये हो गया प, ठीक है, और ये हो गया नी, अपनी, समीरा अपनी सहेली, सहेली, ये हो गया सहेली, ठीक है, स हे और ली, सहेली से सारी परेशानियाँ, तो ये हो गया से और सारी, सीन में अलिफ जुड़कर सा, रे के नीचे ज़ेर और ये जुड़कर री, सारी परेशानियाँ, तो देखिए पे से प हो गया रे, रे से र और परे, रे के नीचे ज़ेर और ये मानकर रे हो गया, और इसी में शीन में अलिफ जुड़कर शाह हो गया और नून के नीचे ज़ेर और छोटी है नी, परेशानी, परेशानियाँ है ना, अच्छा परेशानी नहीं परेशानियाँ, ये हो गया परेशा और निया, यहाँ पर निया है तो ये हो गया नून से ना और ये में अलिफ जुड़कर ये हो गया या, परेशानियाँ, नून लगा दीजिए क्योंकि चांद वाला ना है यहाँ पर, ठीक है, तो परेशानियाँ, परेशानियाँ। समीरा अपनी सहेली से सारी परेशानियाँ बताती हैं।
ठीक है, तो बताती है हम लोग यहाँ पर लिख देते हैं। ये हो गया ब, ते में अलिफ जुड़कर ता, और फिर से ये हो गया ती, बताती, और ये हो गया है, बताती है। आगे क्या होता है, समीरा तो सारी परेशानियाँ अपनी सहेली को बता देती है। आगे क्या होता है, तो उसकी सहेली क्या करती है, उसकी सहेली हंसते हुए बोली कि तुम इतनी छोटी सी परेशानी से घबराई हुई हो। भाई जब समीरा जो है सहेली को अपनी सारी परेशानियां बताई तो उसकी सहेली हंसते हुए बोली कि तुम इतनी छोटी सी परेशानी से घबराई हुई हो। चलिए सबसे पहले इसको लिख लेते हैं। तो उसकी सहेली, तो ये हो गया तो, ते के ऊपर पेश मान कर वाव हो गया तो उसकी, ये हो गया अलिफ के ऊपर पेश मान लिया उ और सीन से सा उस, और की, ये हो गया उसकी सहेली, किधर गया, ये है सहेली। फिर से यहाँ पर सहेली लिख दीजिए, सहेली, ठीक है, उसकी सहेली हंसते हुए, तो ये हो गया हे से ह, इसके ऊपर नून मान लिए ह, ऊपर चांद वाला ना हो गया, ऊपर ये नून से, और स, ये हो गया स, और ये हो गया ते, ते के नीचे ज़ेर मानकर बड़ी ये जोड़ दिए ते, तो हंसते, उसकी सहेली हंसते हुए बोली, हुए, देखिए हे के ऊपर पेश मान लिए हु और ये हो गया हुए, बोली, बे के ऊपर पेश मान लिए और ये हो गया लाम के नीचे ज़ेर मानकर छोटी है, बोली की, ये हो गया की। उसकी सहेली हंसते हुए बोली कि तुम इतनी छोटी सी, पहले इतना लिख लेते हैं, ये हो गया तुम, ये हो गया इतनी, ठीक है, छोटी, छोटी लिखना आसान है, छः के ऊपर पेश मान लिए और वाव जोड़ दिए छो और टी, छोटी, सी, सीन के नीचे ज़ेर मानकर ये जोड़ दिए सी, छोटी सी परेशानी से घबराई हुई हो, तो परेशानी लिखें यहाँ पर आप लोग, परेशानी, ठीक है, परेशानी, परेशानी से घबराए, आप लोग जानते हैं ना घबराई, घबराई यहाँ पर लिखना है, कैसे लिखा जाएगा, घ, इस तरह होता है घ, और इसी में ब जोड़ दीजिए, घब हो गया, रा, रे से रा, रे में अलिफ जोड़ दीजिए रा, और ई, ये हो गया ई, तो घबराई हुई हो, तो ये हो गया हु और ई, हुई और हो। तो उसकी सहेली क्या बोली, उसकी सहेली हंसते हुए बोली कि तुम इतनी छोटी सी परेशानी से घबराई हुई हो, यहाँ तक तो हो गया। और आगे क्या बोलती है उसकी सहेली कि मतलब जब ये समीरा सारी परेशानी बताती है अपनी सहेली से, अपनी दोस्त से, तो उसकी दोस्त बोलती है कि तुम इतनी छोटी सी परेशानी से घबराई हुई हो, अरे समीरा जब यूट्यूब चैनल पर Muskaan Mam है तो घबराने की क्या ज़रूरत। बिल्कुल सही बोली समीरा की सहेली जो है ना, बिल्कुल सही बोली। देखिए यहाँ पर समीरा की सहेली भी Muskaan Mam का नाम ले रही है। किसका? Muskaan Mam का। कि जब यूट्यूब चैनल पर Muskaan Mam है तो घबराने की क्या ज़रूरत। बिल्कुल, जब यूट्यूब चैनल पर मैं हूँ तो घबराने की क्या ज़रूरत है। जितने भी लोगों को उर्दू पढ़ने लिखने नहीं आता है, घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले इसको लिख लेते हैं। ये अभी आधी कहानी है, आधी कहानी, अभी इसको मिटाकर फिर से आधा और बचा हुआ है कहानी, उसको मैं लिखूंगी। मतलब कहानी में ट्विस्ट है, आप लोग पूरा कहानी सुनिएगा और लिख रही हूँ तो ध्यान से देखिएगा, और आप लोग हो सके तो अपने से लिखने की भी कोशिश कीजिएगा। चलिए सबसे पहले इसको लिखते हैं, अरे समीरा। तो अरे समीरा, ये हो गया अ और ये हो गया रे। अरे समीरा, समीरा वापस लिख दीजिए यहाँ पर, समीरा तो बहुत बार लिख चुकी मैं, ठीक है। समीरा, अरे समीरा, जब यूट्यूब, जब लिख दीजिए, जिम से जा और बे से ब, जब हो गया। यूट्यूब, देखें ये हो गया यू और ये हो गया टे से टा, ये के ऊपर पेश और वाव जुड़कर यू, ये के ऊपर पेश और वाव जुड़कर ये हो गया यू, टे से टा यू, और टे से टा हो गया, ये के ऊपर फिर पेश और वाव जुड़कर यू, तो U T U, U T U, और ये हो गया ब, बे से ब, यूट्यूब। जब यूट्यूब चैनल, चैनल लिखना आसान है, ये हो गया चे से चौ, इसके ऊपर ज़बर मानकर ये जोड़ दिए, चाय हो गया, इसमें नून जोड़ दिए, नून से ना और लाम से ला, चैनल। जब यूट्यूब चैनल पर देखें, ये हो गया पे से प और ये हो गया रा, प र पर, यूट्यूब चैनल पर मुस्कान, तो ये देखें मीम से माँ हो गया और इसके ऊपर पेश मान लिए तो मुँह हो गया, और सीन से सा और काफ में अलिफ जुड़ कर ये हो गया का और नून से ना, तो मुस्कान। अरे समीरा, जब यूट्यूब चैनल पर मुस्कान, और यहाँ पर क्या है मैम, तो मैम भी तो लिखना आसान है ना, मीम के ऊपर ज़बर मानकर इसमें ये जोड़ दीजिए, मैं हो गया और मीम से माँ, तो ये हो गया मैम, Muskaan Mam, ठीक है। है तो घबराने की क्या ज़रूरत, तो है लिखिए यहाँ पर, हैं के ऊपर बिंदु रहेगा ये, तो यहाँ पर लिख दीजिए हे, ऊपर बिंदु वाले हैं को इसी तरह लिखा जाता है। देखिए यहाँ पर है के ऊपर क्या है, बिंदु है, तो है Muskaan Mam है तो घबराने की क्या ज़रूरत। तो यहाँ पर लिखिए ते के ऊपर पेश मानकर वाह जोड़ दिए तो, और घ ब और रा, देखिए घ ब रे में जोड़ कर रा और नून के नीचे ज़ेर मानकर ये जोड़ दिए तो ने, ठीक है। एक बार फिर से मैं लिख दे रही हूँ, देखें आप लोग ध्यान से देखें, यहाँ पर जूम कर लीजिएगा आप लोग। ये हो गया घ, ये हो गया ब, रे में अलिफ जुड़कर रा और ये हो गया ने। घबराने की क्या ज़रूरत, तो ये हो गया की, क्या, काफ से का ये में अलिफ जुड़कर क्या, और ज़रूरत, ज़्वाद से ज़ होता है, रे के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए, रू हो गया, और फिर रे से र और ते से त, ज़रूरत, और क्वेश्चन मार्क लगा दीजिए क्योंकि यहाँ पर क्या है क्वेश्चन मार्क। तो घबराने की क्या ज़रूरत। अब आगे की कहानी क्या है मैं बोर्ड में मिटाती हूँ और फिर मैं आप लोगों को आगे की कहानी लिखती हूँ हिंदी में और फिर उर्दू में भी बताऊँगी, ठीक है। देखिए कितना आसानी से हम लोग ये आधी कहानी को उर्दू में लिख लिए। सोचिए ये आप लोग को हर एक चीज़ समझ में आया होगा अगर आप पार्ट वन से लेकर पार्ट फोर्टी, चालीसवां पार्ट तक देखे होंगे कंप्लीट उर्दू जो कि मैं आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ, तो ये आप लोगों के लिए एकदम आसान बाएं हाथ का खेल होगा। ये आप लोगों को हर एक चीज़ समझ में आ रहा होगा, जितना भी मैं लिखी इसमें आप लोग एक परसेंट भी कंफ्यूज नहीं हुए होंगे कि ये मैं किस तरह से लिख दी, क्योंकि हर एक चीज़ मैं बता चुकी हूँ, ठीक है। तो ये आधी कहानी हो गई। अब आगे क्या हुआ, क्या बोलती है उसकी सहेली, आगे की कहानी में ट्विस्ट है। आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर मैं आगे की कहानी लिखती हूँ और आप लोग को आगे की कहानी बताती हूँ। ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। अब आइए हम लोग आगे समझते हैं आगे की कहानी क्या है। अब तो सहेली उसके पास आई थी, समीरा की सहेली समीरा के घर आई और समीरा सारी कहानी मतलब सारी परेशानियाँ बताई अपनी सहेली से। तो उसकी जो सहेली है वो बोली कि तुम इतनी छोटी सी परेशानी से तुम घबरा गई हो, अरे जब Muskaan Mam यूट्यूब चैनल पर है तो घबराने की क्या ज़रूरत। अगर तुम को उर्दू में कुछ भी नहीं आता है, ध्यान से सुने आगे क्या बोलती है उसकी सहेली समीरा को, समीरा की सहेली उससे ये बोलती है कि अगर तुमको उर्दू में कुछ भी नहीं आता है तो urduforbeginners वाले प्लेलिस्ट के सभी 40 वीडियो को देख लो, 10 दिनों के अंदर तुमको उर्दू लिखने पढ़ने आ जाएगा, यह मैं पूरे यकीन के साथ कह सकती हूँ। कितना ज़बरदस्त, कितना सही राय दी है समीरा की सहेली समीरा को। दोस्त सही सहेली होना चाहिए ना, तो समीरा की सहेली के जैसा, मतलब सही वक्त पर सही राय दी है, बिल्कुल सही बात बोली है कि अगर आप हमारे जो urduforbeginners का सीरीज़ चला था पार्ट वन से लेकर पार्ट चालीस, यानी कि urduforbeginners का जो प्लेलिस्ट है, अभी प्लेलिस्ट का लिंक मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दी हूँ, ठीक है ना, जिसमें टोटल चालीस वीडियो है, यानी कि टोटल चालीस पार्ट। तो उस चालीस पार्ट को अगर आप लोग देख लेते हैं ना तो दस दिनों के अंदर आप रियलिटी में उर्दू लिखना पढ़ना और यहाँ तक कि पढ़ाना भी सीख जाएंगे। तो समीरा की सहेली समीरा को कितना सही डिसीज़न, मतलब सही राय दी है सही वक्त पर। इस तरह का दोस्त होना चाहिए ना। इसीलिए मैं आप सभी लोगों से कहती हूँ कि आप लोगों के भी अपने दोस्त होंगे, अपने रिश्तेदार होंगे, जो लोग उर्दू पढ़ना लिखना नहीं जानते हैं, तो आप उनके उन तक इस urduforbeginners के प्लेलिस्ट को शेयर करें। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, लिंक मैं डाल दी हूँ प्लेलिस्ट का, आप लोग शेयर कर दें जितना ज़्यादा हो सके, ताकि जो लोग उर्दू लिखना पढ़ना नहीं जानते हैं वो उर्दू लिखना पढ़ना और यहाँ तक कि पढ़ाना भी सीख सके, ठीक है। चलिए तो इसको हम लोग उर्दू में लिखते हैं। अगर तुम को उर्दू में कुछ भी नहीं आता है, समीरा की सहेली समीरा से क्या कहती है कि अगर तुमको उर्दू में कुछ भी नहीं आता है, तो इसको लिखते हैं हम। देखिए अलिफ से अ, गाफ से ग, रे से र, अगर, अगर तुमको, अगर तुमको, तो ये हो गया तुम और ये हो गया को, तुमको उर्दू में कुछ भी नहीं आता है, तो ये हो गया उर्दू और ये हो गया मैं, उर्दू में, अच्छा मैं यहाँ पर है, तो अगर तुमको उर्दू में कुछ भी नहीं आता है तो ये हो गया काफ से क और ये हो गया छ, ठीक है, काफ के ऊपर पेश मान लिए तो कु और छ, कुछ, कुछ भी, ये हो गया भी। अगर तुमको उर्दू में कुछ भी नहीं आता है तो ये हो गया नहीं और ये हो गया आता, अलिफ के ऊपर मत जोड़ दिए और ते में अलिफ जोड़ करता आता, और है, ये हो गया, देखिए ऊपर बिंदु वाला ना नहीं ना है, इस मतलब है में ऊपर बिंदु वाला ना नहीं है, यानी कि इसको इस तरह से लिखा जाएगा। अगर तुमको उर्दू में कुछ भी नहीं आता है तो, तो यहाँ पर लिख दे तो urduforbeginners, यानी कि urduforbeginners ये लिखा गया है इंग्लिश में और यहाँ पर मैं लिखी हूँ हिंदी में urduforbeginners. तो लिखे urduforbeginners उर्दू में कैसे लिखा जाएगा, देखिए इंग्लिश में तो जानते हैं urduforbeginners इस तरह से लिखा जाता है, हिंदी में urduforbeginners इस तरह से लिखेंगे, लेकिन उर्दू में कैसे लिखेंगे? उर्दू में urduforbeginners, चलिए मैं लिखकर बताती हूँ। urduforbeginners, तो लिखिए यहाँ पर उर्दू, उर्दू हो गया, फोर, फे के ऊपर पेश और वाव जोड़कर फोर और रे से फोर, और बिगनर्स, बे से ब, गाफ से ग, नून से ना, और ये हो गया बिगनर्स, urduforbeginners, ठीक है, urduforbeginners इस तरह से लिखा जाता है urduforbeginners उर्दू में, ठीक है। urduforbeginners वाले प्लेलिस्ट, वाले सबसे पहले लिखिए, वा और ले, वाले प्लेलिस्ट, यहाँ पर देखें आप लोग, पे से प हो गया और लाम के नीचे ये हो गया पे से प, और यहाँ पर ले है, लाम के नीचे ज़ेर और बड़ी ये जोड़ दिए तो ये हो गया ले, प्ले, ये हो गया प्ले, और फिर लिस्ट आप लोगों को लिखना है, लाम से ला, लाम के नीचे ज़ेर मान लिए ली और सीन से स, और ये हो गया टे से ट, list, play list. Urdu, urduforbeginners वाले प्ले लिस्ट के सभी चालीस, तो के हो गया ये और ये हो गया सभी, ठीक है, सभी, और चालीस, चालीस मैं लिख दे रही हूँ यहाँ पर चालीस। वीडियो को देख लो, ठीक है, वीडियो कैसे लिखेंगे, ये हो गया वी और इसी में डाल देंगे, मतलब डाल से ड हो जाएगा, वी डी और यू, वीडियो, वीडियो हो गया। को देख लो, तो काफ के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ देंगे को, और देख लो, तो देखिए ये हो गया देख, दाल के नीचे ज़ेर मानकर ये हो गया दे और ख, देख, और लाम के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए लो, देख लो।
दस दिनों के अंदर, तो यहाँ पर लिख देती हूँ दस। आप इसको उर्दू में भी लिख सकते हैं। दस कैसे लिखा जाता है उर्दू में? इस तरह से, दाल से द और सीन से स, दस। लेकिन यहाँ पर लिखा गया है इस तरह, तो इसी तरह मैं लिख दे रही हूँ अंक में, डिजिट में। तो ये हो गया दस। दस दिनों के अंदर, दाल से द, नून के देखिए दी और नू, नीन नून के ऊपर पेश और वाव जोड़कर ये हो गया नो, और नून गुन्ना से ऊपर बिंदु वाला ये ना, नो के ऊपर ये बिंदु वाला ना है, इसके लिए नून गुन्ना। दिनों, दस दिनों के अंदर, ये हो गया के, और ये हो गया अलिफ से आ, नून से ना, दाल से द और रे से रा, अंदर तुम, तो ये हो गया तुम को उर्दू लिखने पढ़ने आ जाएगा। तो को यहाँ पर मैं लिख दे रही हूँ, काफ के ऊपर पेश और वाव जोड़कर को उर्दू, ये हो गया उर्दू लिखने पढ़ने, तो लाम से ल ख और नून के नीचे ज़ेर मानकर बड़ी ये जोड़ दिया लिखने और पढ़ने, पे से प और ये हो गया ढ और ये हो गया ने, नून के नीचे ज़ेर और बड़ी जोड़ करने, पढ़ने, उर्दू लिखने पढ़ने आ जाएगा। आ अलिफ के ऊपर मत जोड़ दिया आ, जिम में अलिफ जोड़ कर जा और ए, और ये हो गया गाफ में अलिफ जोड़ कर गा, आ जाएगा। यह पूरे यकीन के साथ, यह मैं, यहाँ पर मैं लिखना मैं भूल गई हूँ, यह मैं पूरे, ठीक है, यह मैं, ठीक है, पूरे, ये हो गया पे के ऊपर पेश और वाव जोड़कर पू और ए के नीचे ज़ेर और बड़ी जोड़कर ए, पूरे यकीन के साथ कह सकती हूँ। तो यकीन कैसे लिखेंगे? ये हो गया ये से य और ये हो गया काफ से क और काफ के नीचे ज़ेर मानकर ये जोड़ दिया की और नून से ना, यकीन, यकीन हो गया। वो वाला काफ मैं क्यों दी? क्योंकि यहाँ पर नीचे बिंदु वाला क है, इसी वजह से। यकीन के साथ, के साथ यहाँ पर लिख दे के, और ये हो गया सीन में लिख जोड़कर सा और था, ये हो गया था, साथ कह सकती हूँ। काफ से क होता है और ये हो गया हे, हे से ह, काफ से क, हे से ह, कह, ठीक है। शक्ति, सीन से सा, काफ से क, ये हो गया, ते के नीचे ज़ेर मानकर ये जोड़ दिए ती, शक्ति और हूँ, हे के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए तो ये हो हो गया। यहाँ पर क्या है हूँ, यहाँ पर ऊपर बिन चांद वाले ना के लिए यहाँ पर गुन्ना देंगे, अब हो गया हूँ। यह मैं पूरे यकीन के साथ कह सकती हूँ। इतना आसानी से लिख लिए। अब आगे देखिए क्या हुआ। जब समीरा की सहेली समीरा को राय दी कि देखो तुम इतनी छोटी सी बात को लेकर इतनी छोटी सी परेशानी से घबरा गई हो, जब यूट्यूब चैनल पर Muskaan Mam है तो घबराने की क्या ज़रूरत है। urduforbeginners वाले प्लेलिस्ट के सभी चालीस वीडियो को देख लो, दस दिनों के अंदर तुम उर्दू लिखना पढ़ना और यहाँ तक कि पढ़ाना भी सीख जाओगी। कितना अच्छा राय दी ना समीरा की सहेली समीरा को। अब आगे क्या हुआ, समीरा बिल्कुल वही की। सच में यहाँ पर देखिए लिखा गया है, सच में समीरा अपनी सहेली की बात मानी और सभी का सभी वीडियो 40 दिनों के अंदर देख डाली और ख़ुद से उर्दू लिखने, पढ़ने और यहाँ तक कि उर्दू पढ़ाने को भी सीख गई। वाह वाह, क्या बात है। ऐसा आप लोगों के साथ भी हो सकता है, आप लोगों के साथ भी हो सकता है। अगर आप बोर्ड एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, आप लोगों को उर्दू लिखने पढ़ने नहीं आता है, तो 10 दिनों के अंदर ये urduforbeginners वाला जो प्लेलिस्ट है ना, इसमें टोटल 40 वीडियो है, पार्ट 1 से लेकर पार्ट 40 तक, टोटल 40 के 40 वीडियो को देख ले, आप लोग 10 दिनों के अंदर उर्दू लिखना, पढ़ना और यहाँ तक कि पढ़ाना भी सीख जाएंगे। ठीक है, तो चलिए अब इसको लिख लेते हैं फटाफट। 40 वीडियो को देख लेने के बाद जब आप ये वाला वीडियो देखेंगे ना, क्योंकि 40 वीडियो तक तो पूरा मैं आप लोगों को कंप्लीट उर्दू सिखा चुकी हूँ, जब ये वीडियो देखेंगे last_part, जहाँ पर urduforbeginners का ये last_part है, मज़े की लास्ट वीडियो, तब आप लोगों को सच में ये बात रियलिटी में ये समझ में आएगी, आप लोगों को यकीन हो जाएगा कि वाकई में urduforbeginners का ये जो सीरीज़ है कितना इम्पोर्टेंट है उर्दू सीखने के लिए। जब आप 40 का 40 वीडियो देख लेंगे और आप लोग को उर्दू लिखना पढ़ना आ जाएगा, और ये वाला वीडियो देख रहे होंगे कहानी पर बेस्ड, जो कि मैं कहानी लिखना बता रही हूँ, तब आप लोग को समझ में आएगा कि हाँ वाकई में वो 40 का 40 वीडियो कितना इंपॉर्टेंट है उर्दू सीखने के लिए। ठीक है, और जो लोग देख रहे होंगे उन, उनको तो समझ में आ ही रहा होगा कि 40 वीडियो देख लेने के बाद वो कितना उर्दू सीख गए हैं। बहुत कुछ मैं आप लोगों को बताई हूँ और कंप्लीट बता चुकी हूँ। चलिए इसको अब लिखते हैं। तो सच में लिखिए, सच में समीरा अपनी सहेली की बात मानी, तो सच में लिखिए, सीन से स और ये हो गया चे से च, सच। ये जो लोग मतलब नए नए हैं, डायरेक्ट मेरा ये वाला वीडियो देख रहे हैं, उनको ये नहीं समझ में आ रहा होगा, लेकिन अगर पार्ट 1 से लेकर पार्ट 40 तक देख लेंगे तो उनको ये हर एक चीज़ समझ में आने लगेगा। ठीक है, तो सच हो गया और मैं ये लिख देती हूँ मैं, मैं सच में समीरा अपनी सहेली की बात मानी, तो लिखते हैं हम लोग यहाँ पर स मी और ये हो गया रहा समीरा अपनी, ये हो गया अलिफ से प से प, पे से प और नून के नीचे ज़ेर और ये जुड़कर नी, अपनी, ठीक है, अपनी सहेली की, सहेली, ये हो गया सहेली, ठीक है, की बात, बे में अलिफ जुड़कर बार, ते से ता बात मानी, मीम में अलिफ जुड़कर मा, नून के नीचे ज़ेर और ये जुड़कर नी, मानी, और, और ये हो गया अलिफ के ऊपर ज़बर और वाव जुड़कर और ऐसे रहा और। तो सच में समीरा अपनी सहेली की बात मानी और सभी का सभी वीडियो लिखिए, सीन से स और ये हो गया भ और भे के नीचे ज़ेर और ये जोड़ दिए तो भी, सभी, सभी का सभी, सभी तो हो गया, सभी का सभी, तो यहाँ पर का लिखिए, काफ में जोड़कर का, और फिर से सभी लिखिए, सीन से स और ये हो गया भी, भे के नीचे ज़ेर और बड़ी ये जुड़कर, बड़ी ये मैं बोल रही हूँ, छोटी ये जुड़कर भी, स और भी, सभी, सभी का सभी वीडियो, वीडियो में लिखना आप लोगों को बताई थी, ये हो गया वी, डी और you, video, सभी का सभी वीडियो, ऊपर नुक्ता नहीं रहेगा, सभी का सभी वीडियो दस दिनों के अंदर, यहाँ पर दस लिख दें, दस दिनों, दाल से दा, नून के ऊपर पेश और वाव जुड़कर नो, और नो के ऊपर क्या है, नुक्ता है, मतलब ये बिंदु है, तो एक मिनट, ये बिंदु है, दिनों के ऊपर बिंदु है, तो इसके लिए यहाँ पर नून गुन्ना लगाएंगे, दस दिनों के अंदर, तो ये हो गया के, अलिफ से आ, नून से ना, दाल से दा, ये दाल से दा हो गया और रे से रा हो गया, अंदर, देख डाली, तो दाल से दा हो गया, दाल के नीचे ज़ेर मानकर ये जोड़ दिए दे, और ये हो गया ख, दे और ख, देख, और डाली, डाल में अलिफ जुड़कर डा, और लाम के नीचे ज़ेर मानकर ये जोड़ दिए तो ली, देख डाली, और खुद से, तो यहाँ पर लिखें और, और खुद, खे के ऊपर पेश और वाव जोड़ दिए खू, और दाल से द, खुद, खे के ऊपर पेश और वाव जोड़ दिए तो खू और दाल से द, खुद हो गया, खुद से उर्दू लिखने, तो यहाँ पर लिख दीजिए से उर्दू, ये हो गया उर्दू लिखने पढ़ने, ली, लाम के नीचे ज़ेर मान लिए ली, और ये हो गया ख, और नून के नीचे ज़ेर मानकर बड़ी जोड़ दिए लिखने और लिखने, और यहाँ पर क्या है, कॉमा है, कॉमा किस तरह से दिया जाता है, इस तरह से दिया जाता है उर्दू में। और पढ़ने, ये हो गया पे से प और ढ, ये हो गया ढ, और नून के नीचे ज़ेर मानकर बड़ी ये जोड़ दिए ने, पढ़ने, उर्दू लिखने पढ़ने, और यहाँ तक कि, और लिखिए, और यहाँ, ये हो गया यहाँ तक, तक, यहाँ कैसे लिख गया, लिखा गया, ये से यह, हे में अलिफ जुड़कर हा, और चांद वाले नौ के लिए ये नून गुन्ना, यहाँ, यहाँ तक, तक लिखना है, ते से त होता है और काफ से क होता है, यहाँ तक, और यहाँ तक की, तो की भी लिख दीजिए यहाँ पर, यहाँ तक की उर्दू पढ़ाने को भी, तो ये हो गया उर्दू पढ़ाने, ये हो गया प ढा, और ये हो गया नून के नीचे ज़ेर और बड़ी जुड़ करने, पढ़ाने को भी, काफ के ऊपर पेश और वाव जुड़कर को और भी, ये हो गया भ, भ के नीचे ज़ेर मानकर छोटी ये जोड़ दिए भी, सीख, सीन हो गया, सीन के नीचे ज़ेर मानकर ये जोड़ दिए तो सी, सी हो गया, और ख, सीख, ख जरा मैं अच्छा से बना दूँ, ये हो गया खी, सी और ख, सीख गई, लास्ट में गई कैसे लिखेंगे, गाफ से ग और हमज़ा के नीचे ज़ेर और छोटी ये जुड़कर ई, गई, तो ये हो गया सीख गई। यहाँ पर तो इस कहानी का दी एंड हो गया, कहानी ख़त्म यहीं तक। और इसी के साथ साथ urduforbeginners का सफ़र भी ख़त्म, urduforbeginners का दी एंड हो जाता है इसी के साथ। लेकिन इस कहानी के ज़रिए आप लोग ये तो सीख गए कि उर्दू में कहानी को कैसे लिखा जाता है। अब इस तरह की हज़ारों लाखों कहानियाँ दे दी जाएंगी आप लोगों को उर्दू में, हिंदी में लिखा हुआ, तो क्या आप लोग उसको उर्दू में नहीं लिख सकते हैं? बेशक लिख सकते हैं। और इस तरह के उर्दू के सेंटेंसेस उर्दू में लिखा हुआ कहानी अगर आप लोगों को दे दी जाए पढ़ने के लिए तो आप लोग बेशक पढ़ सकते हैं। लेकिन मैं आप लोग को ये बताना चाहती हूँ कि इस कहानी के ज़रिए urduforbeginners का दी एंड तो हो गया ख़त्म, जो कहानी की कमी रह गई थी मैं पार्ट चालीस तक कंप्लीट बता दी थी, बस wakya se bani kahani बचा हुआ था, जो कि ये वीडियो कहानी पर ही बेस्ड था। तो कहानी की कमी तो पूरी हो गई, कहानी समझ गए, लेकिन इस कहानी के ज़रिए आप लोगों को urduforbeginners का महत्व भी पता चला कि urduforbeginners जो मैं पार्ट वन से पार्ट चालीस तक, मतलब पार्ट वन से सफ़र स्टार्ट की थी, इसका क्या महत्व है। मात्र चालीस वीडियो है urduforbeginners के इस प्लेलिस्ट में। कितने वीडियो है? मात्र चालीस वीडियो है। और मात्र चालीस वीडियो देखकर अगर आप दस दिनों के अंदर देख लेते हैं चालीस वीडियो, तो मात्र आप लोग चालीस वीडियो देखकर उर्दू लिखना, पढ़ना और यहाँ तक कि पढ़ाना भी सीख सकते हैं। सोचिए कितना इम्पोर्टेंट है हम लोगों का ये urduforbeginners का सीरीज़। तो इसीलिए urduforbeginners के इस प्लेलिस्ट का लिंक जो है ना, मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दी हूँ। आप लोग लिंक पर क्लिक करेंगे तो आप लोगों को चालीस वीडियो वन बाई वन करके मिल जाएगा। अगर आप चाहते हैं उर्दू पढ़ना लिखना, देन आप लोग उसको वन बाई वन करके देख लें, कंप्लीट सीख जाएंगे। और आप भी अगर आप लोग देख लिए हैं चालीस वीडियो और सीख गए हैं, देन आप भी एक सच्चे दोस्त होने का फ़र्ज़ निभाइए। आपके वो दोस्त जिनको उर्दू पढ़ने लिखने नहीं आता है, आप लोगों के जितने भी दोस्त हैं, रिश्तेदार हैं, भाई बहन हैं, जिनको उर्दू लिखने पढ़ने नहीं आता है, उन तक इस urduforbeginners के प्लेलिस्ट के लिंक को शेयर करें, उन तक इस लिंक को पहुंचाएं, शेयर कर दें, ताकि वो लोग भी उर्दू पढ़ना लिखना सीख सकें। तो फाइनली यहीं पर हो जाता है urduforbeginners का the end, urduforbeginners का सफ़र समाप्त यहीं तक था। और मैं आप लोग को बताई भी हूँ कि इंसान कंप्लीट, मतलब कोई भी इंसान इस दुनिया में सभी चीज़ का नॉलेज कंप्लीट नहीं ले सकता है। मतलब हर इंसान ज़िंदगी भर सीखता है। इंसान की जन्म, मतलब उसकी जब पैदाइश होती है और जब तक उसकी मौत नहीं होती है तब तक वो ज़िंदगी भर सीखते रहता है। अगर कोई बोले कि मैं सब कुछ सीख चुका हूँ, मेरे पास हर चीज़ का नॉलेज है, देन वो सबसे बड़ी गलतफहमी में है। इंसान जन्म से लेकर मौत तक सीखता है, यहाँ तक कि मौत होती है ना तो मौत की क्या फीलिंग्स होती है ये भी सीख कर ही मरता है। तो मैं आप लोगों को इसके ज़रिए ये बताना चाहती हूँ ना कि अभी आप लोग उर्दू लिखना पढ़ना सिर्फ सीखे हैं, अभी उर्दू को तराशना बाकी है। और उर्दू को तराशने के लिए ना सही तरीके से बोलने के लिए उर्दू ग्रामर पढ़ा जाता है। देखिए जैसे कि आप लोग नया नया जो इंग्लिश स्पीकर होगा ना, जो नया नया इंग्लिश बोल रहा होगा, सीख रहा होगा, उसका इंग्लिश बोलते हुए सुने होंगे, ठीक है, वो उतना फ्लुएंसी उसके इंग्लिश स्पीकिंग स्किल्स में नहीं रहता है। और वहीं पर एक ऐसे व्यक्ति को देखे होंगे जो कि एकदम फ्लुएंट इंग्लिश स्पीकर होता है, मतलब इतना शानदार वो इंग्लिश बोलता है ना कि उसके इंग्लिश को सुनकर दिल खुश हो जाता है। तो सोचिए उसके इंग्लिश स्पीकिंग स्किल्स में उतनी फ्लुएंसी कहाँ आई, उतना वो बोला होगा, उतना पढ़ा होगा, उतना सीखा होगा वो इंग्लिश। बिल्कुल उसी तरह अभी आप लोग सिर्फ उर्दू लिखना और पढ़ना सीखे हैं, अभी इसमें फ्लुएंसी लाने के लिए, मतलब उर्दू को और तराशने के लिए, सही तरीके से बोलने के लिए, सही तरीके से पढ़ने के लिए, सीखने के लिए आप लोगों को उर्दू ग्रामर पढ़ना पड़ता है। उर्दू ग्रामर का सेक्शन अलग है, ये भी आप लोग सिर्फ उर्दू सीखे हैं पढ़ना लिखना। अब उर्दू ग्रामर में आप लोगों को ये पता चलेगा कि जो आप लोग हर्फ पढ़े हैं उर्दू में अलिफ बे पे, उसकी कितनी किस्में होती हैं। जी हाँ, हर्फ का भी किस्म होता है, टाइप होता है, ठीक है। हर्फ जितना भी पढ़े अलिफ बे पे थे, मतलब उसका अलग अलग टाइप होता है। लफ्ज़ जो आप लोग पढ़े हैं, लफ्ज़ वर्ड, उसका भी अलग अलग टाइप होता है, ठीक है। कौन से लफ्ज़ और कौन से हर्फ को कहाँ से बोला जाता है, मुंह में कौन सी जगह होती है, ये हर एक चीज़ आप लोग उर्दू ग्रामर के अंतर्गत पढ़ते हैं। तो वो उर्दू ग्रामर का सेक्शन अलग है। अभी अगर आप लोग नहीं चाहते हैं कि हाँ उर्दू ग्रामर पढ़ें, अभी आप लोग सिर्फ ये चाहते हैं कि हाँ मैं उर्दू किसी तरह लिखना पढ़ना सीख जाए, तो कोई दिक्कत नहीं, आप लोग सीख चुके हैं। लेकिन कोई मतलब कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि और आगे पढ़ना और सीखना चाहते हैं। तो अगर आप लोग चाहते हैं कि हम उर्दू में और बेहतर बने, देन आप लोग उर्दू ग्रामर ज़रूर पढ़िए। मैं इसी चैनल में उर्दू ग्रामर भी पढ़ाती हूँ, Gyapan Academy, यहाँ पर टेंथ ट्वेल्थ ऑल क्लास की तैयारी करवाई जाती है, प्लस उर्दू ग्रामर भी पढ़ाती हूँ। तो आप चाहे तो इस चैनल के वीडियोस को देख सकते हैं, या फिर हमारा एक और ऑफिशियल चैनल है जिसका नाम है ज्ञापन एंट्रेंस एकेडमी, वहाँ पर एकदम ज़ीरो लेवल से मैं उर्दू ग्रामर पढ़ाई हूँ, ठीक है। तो वहाँ पर चले जाइए, इसी चैनल के होम पेज पर जाएंगे ना, चैनल वाला सेक्शन मिल जाएगा, ज्ञापन एंट्रेंस एकेडमी चैनल मिल जाएगा, वहाँ पर क्लिक करेंगे, वन बाई वन करके आप लोग को उर्दू ग्रामर का एकदम स्टार्टिंग से वीडियो आ जाएगा, ठीक है। तो वहाँ से आप लोग उर्दू ग्रामर एकदम स्टार्टिंग से समझेंगे, पढ़ेंगे, बहुत ही बेहतर हो जाएंगे उर्दू में। वहाँ पर हर्फ की टाइप पता चलेगा, कौन सा हर्फ किस टाइप में है, लफ्ज़ की कितनी टाइप होती है, ठीक है। तो वहाँ पर उर्दू ग्रामर में ये सारा पढ़ जाता है। और फिलहाल अगर आप लोग नहीं चाहते हैं कि हाँ हम और उर्दू में बेहतर बने और उर्दू ग्रामर अब हम ना पढ़ें, सिर्फ आप लोग बस इतना ही चाहते थे कि हाँ उर्दू हम सीख गए, तो मैं आप लोगों को फोर्स भी नहीं करूँगी कि हाँ आप लोग उर्दू ग्रामर पढ़िए। लेकिन जो लोग चाहते हैं वो उर्दू ग्रामर पढ़ सकते हैं। इस चैनल पर भी मैं पढ़ाती हूँ उर्दू ग्रामर, और ज्ञापन एंट्रेंस एकेडमी वहाँ पर भी उर्दू ग्रामर एकदम ज़ीरो लेवल से, वहाँ पर तो एकदम ज़ीरो लेवल से पढ़ाई हूँ, तो वहाँ से भी आप लोग पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। बहुत ज़्यादा बात हो गई है आज के इस वीडियो में, तो आई होप आप लोग वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दिए होंगे। और अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। क्योंकि उर्दू के इस तरह के कंटेंट और उर्दू के ज़बरदस्त ट्रिक मैं हमेशा लेकर आती रहती हूँ। जब तक मैं हूँ उर्दू में आप लोगों को एक परसेंट भी टेंशन लेने नहीं दूंगी, आप लोगों को उर्दू में एक परसेंट भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।